की जाती है और उनके हलचाल जाने जाते हैं, उनके स्वास्थ्य में क्या अंतर है, ये सब चीजें उस पर उसका नियमित अध्ययन किया जा रहा है। इसके अलावा जो हमारी 104 हेल्पलाइन है उसके माध्यम से भी उनकी स्वास्थ्य की निगरानी की जा रही है और अभी सभी जो ये 174 प्लस 1 175 लोग हैं जो निगरानी अवधि में हैं, अभी सभी लोग स्वस्थ हैं। अभी तक जो प्रदेश भर में सामान्य लक्षण जो रिपोर्ट किए जाने पर जो एहतियातन जो सैंपल जांच हेतु भारत सरकार द्वारा चिन्हित जांच केंद्रों में भेजे गए वो 17 लोगों के हैं। 12 की रिपोर्ट कोरोना वायरस के लिए नेगेटिव प्राप्त हुई है। 17 में से 12, 10, जिनमें से 10 जनपद देहरादून और 2 हरिद्वार से हैं। अन्य 5 की रिपोर्ट प्रतीक्षारत है, इनकी रिपोर्ट आनी अभी इंतजारी में है, जिनमें 4 देहरादून और 1 नैनीताल से हैं और इनके जो स्वास्थ्य की स्थिति पर नियमित निगरानी रखी जा रही है। कोई गंभीर लक्षण अभी तक नहीं पाए गए हैं, यानी कि उनका वो अभी ठीक है, निगरानी अवधि पूर्ण होने पर वो भी अपने वापस जा सकेंगे। जो हमारे सभी प्रमुख चिकित्सालय, मेडिकल कॉलेज से सभी जगह आइसोलेशन वार्ड निर्माण किए गए हैं और हमारे पास इस समय 337 आइसोलेशन बेड हैं जो विभिन्न चिकित्सालयों में कोरोना वायरस हेतु आरक्षित हैं। इस तरह से 337 लोगों के हमारे पास आइसोलेशन बेड की व्यवस्था हमारे पास इस समय राज्य में है। जो हमारे 6 जनपद देहरादून, हरिद्वार, नैनीताल, ऊधम सिंह नगर, चंपावत, पिथौरागढ़, इनमें क्वारंटाइन फैसिलिटी स्थापित की गई है और जिनमें कुल 801 लोगों की क्वारंटाइन की व्यवस्था है। किसी भी जो विदेशी जो यात्री आ रहे हैं उसके लिए सब तमाम जो होटल हैं उनके लिए एडवाइजरी राज्य सरकार के द्वारा जारी की गई है और जो सीमावर्ती क्षेत्र हैं वहां पर जागरूकता की दृष्टि जो गांव हमारे सीमावर्ती हैं उनमें जागरूकता की दृष्टि से बैठकों का आयोजन ये चल रहा है। राज्य व जनपद पर रैपिड रिस्पांस टीम इसका भी गठन किया गया है और विकासखंड और ग्राम स्तर पर एएनएम व आशा कार्यकर्त्री, ग्राम प्रधान, ग्राम स्तरीय समिति के माध्यम से जन जागरूकता और प्रचार प्रसार किया जा रहा है, क्योंकि जागरूकता ही इसके लिए और सतर्कता ही इसके लिए सबसे बड़ा समाधान है और इस दृष्टि से लगातार जो जागरूकता के कार्यक्रम ये चलाए जा रहे हैं। और टोल फ्री नंबर मैंने आपको बताया कि 104 ये हेल्पलाइन नंबर है। कोई अगर इस पर कोई भी जानकारी अगर कोई चाहता है तो जानकारी इसके माध्यम से दी जाती है।
मैं सभी प्रदेशवासियों को इस अवसर पर अपील भी करना चाहूँगा और हमने अभी एहतियातन तौर पर तमाम जो हमारे स्कूल हैं उनको 31 मार्च तक के लिए बंद कर दिया है। अभी लगातार हम रोज इसके लिए नियमित रूप से बैठ रहे हैं और आगे भी उसमें क्या कार्रवाई करनी है उस पर हम लोग निरंतर विचार करते हैं और आवश्यकता पड़ने पर जरूरत के मुताबिक निर्णय भी ले रहे हैं और आगे भी हम इस तरह के निर्णय लेते रहेंगे जरूरत के मुताबिक। अभी जो हम एक अपील जो हम राज्यवासियों से करना चाहते हैं कि एक तो राज्य सरकार इस वायरस से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है, मैं प्रदेश को आश्वस्त करना चाहता हूं और सबसे ये भी कहना चाहता हूं कि इस पर भयभीत न हो, भयभीत होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि राज्य में अभी इस तरह का कोई प्रवेश नहीं है। हमारे जो पड़ोसी राज्य हैं, हिमाचल है, Haryana है, पंजाब है, जिनसे हमारी सीमाएं लगती हैं, उन राज्यों में भी इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम या चंडीगढ़ हो, इस तरह की कोई भी संदिग्ध या कोई भी कोरोना प्रभावित कोई भी पेशेंट अभी नहीं पाया गया है। और तमाम जो हमारी सीमाएं हैं उन पर हम चौकसी बरते हुए हैं और इसलिए मैं सबसे ये कहना चाहूँगा कि इसमें आप घबराइए नहीं। कोई अगर आपको कोई तकलीफ है तो आप जो निकटतम जो चिकित्सालय हैं वहाँ पर आप संपर्क करें या 104 जो हमारा हेल्पलाइन नंबर है उस पर भी आप सीधा बता सकते हैं। जो हमारे कई बार क्या है कि आजकल जैसे मौसम खराब है, ठंडा भी है, कभी गर्म हो रहा है, कभी ठंडा हो रहा है, इसके कारण सर्दी जुकाम हो जाता है। तो सर्दी जुकाम से लोग घबराएं नहीं, उससे परेशान न हो, उसमें डॉक्टर्स के पास जाकर के और उनसे सलाह लें। तो मैं समझता हूं कि जो सर्दी जुकाम ये कोई कोरोना वायरस का वायरस है उसको ऐसा जरूरी नहीं है। सावधान रहने की जरूरत है, सतर्क रहने की जरूरत है, देखरेख में रहें, ये मैं जरूर उनसे कहना चाहूँगा। और जो सतर्कता, जो एडवाइजरी जो सबको दी गई है, और आपसे भी हम जरूर ये चाहेंगे, क्योंकि प्रेस एक बहुत बड़ा माध्यम है संवाद का, तो आपसे भी हम कहना चाहेंगे कि आप लोग थोड़ा इसमें जो भी सहयोग प्रेस के द्वारा हो सकता है उसमें सहयोग करें। हम जन सामान्य से कहना चाहते हैं कि खांसते समय, छींकते समय हम रुमाल का इस्तेमाल करें, मुंह ढक कर खांसें या फिर जो टिश्यू पेपर्स हैं उसका इस्तेमाल करें। और जो इसके टिश्यू पेपर है उनको हम सुरक्षित, उनको डस्टबिन में या किसी सुरक्षित स्थान पर ही हम उनको डालें। हाथ वाथ धोने का काम, जितनी बार हम लोग किसी चीज़ को टच करते हैं तो हाथ वाथ हम बार बार धोते रहें।
नमस्ते नमस्ते हाथ मिलाने की बजाय, गले मिलने की बजाय हम नमस्ते करें। अब दुनिया आज नमस्ते कर रही है। नमस्ते जो अभिवादन का एक बहुत ही साइंटिफिक विकल्प उभरा है दुनिया के सामने और दुनिया उसको अपना रही है, तो हम लोग भी नमस्ते करें, जय हिंद करें। हमारा सैनिक क्षेत्र है, जय हिंद करें। हमारा देवभूमि है, जय बद्रीनाथ कहें। अपने अपने हिसाब से हम अभिवादन कर सकते हैं। कोई और भी उचित माध्यम हम इसके लिए अभिवादन का हम ढूंढ सकते हैं, तो हम इसका ध्यान रखें। जो भीड़ भाड़ है उससे बचना चाहिए। यात्रा जो है जितनी बहुत ज़रूरी है हम उतनी ही यात्रा हम लोग करें और आवश्यकता पड़ने पर हम चिकित्सकों से परामर्श लें। और साथ ही जो मास्क, अगर खांसी जुकाम किसी तरह की कोई तकलीफ है तो हम मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी जो एम्स के डायरेक्टर हैं उन्होंने भी इस पर कहा है कि भाई हर व्यक्ति के लिए मास्क पहनना जरूरी नहीं है, लेकिन जो सर्दी जुकाम खांसी अगर किसी को होता है तो अगर हम मास्क का इस्तेमाल कर रहे हैं या रुमाल का इस्तेमाल करते हैं, कपड़े का इस्तेमाल करते हैं, तो उससे हम संक्रमण से हम लोग एक तरह से बच सकते हैं, औरों को भी सतर्क कर सकते हैं।
मुख्यमंत्री, एक छोटा सा एक सवाल था कि WHO की भी गाइडलाइन है, राज्य सरकार ने भी गाइडलाइन जारी की कि भीड़ एकत्र ना करें और मिनिमम 1 मीटर पर दूर रहें। अभी आपने भी कई चीजें बताई है, आपने स्कूल भी बंद कर दिए, वेलनेस समिट स्थगित कर दी, लेकिन आप ही के आवाज पर 20 मार्च को एक साहित्य सम्मेलन हो रहा है जिसमें 150-200 लोग जुट रहे हैं और एम्स कल दीक्षांत समारोह कर रहा है, उसमें भी 200-250 बच्चों को डिग्री दी जानी है, गृह मंत्री जी आ रहे हैं। तो मतलब ये किस तरह से सेफ है इस हालात में?
देखिए, मैंने कहा ना कि हम समय समय पर बैठ रहे हैं और सब चीज़ों पर विचार कर रहे हैं, चाहे सरकारी प्रोग्राम है, गैर सरकारी प्रोग्राम है, और उस पर हम निर्णय भी ले रहे हैं।
नहीं, एम्स में तो कल ही है।
जैसे हमने कल रात को निर्णय लिया कि हमको स्कूल कॉलेज अपने बंद कर देने चाहिए, तो हमने तमाम जो हमारे इंटर कॉलेज तक है, माध्यमिक जो हमारे विद्यालय हैं, वहां तक हमने बंद करने का निर्णय लिया है। जैसी परिस्थितियां होंगी हम उसके हिसाब से निर्णय लेंगे। 20 तारीख में भी बहुत दूर है।
नहीं, एम्स में तो कल ही।
एम्स ठीक है, एम्स की एक इंटरनल उनकी जो डॉक्टर्स की उनकी आंतरिक व्यवस्था, कोई पब्लिक प्रोग्राम नहीं है।
चार धाम यात्रा भी सीएम साहब शुरू हो रही है, तो उसमें 32 लाख लोग आते हैं चार धाम यात्रा में सीएम साहब, तो उसमें भी कुछ ऐसा मॉनिटरिंग का क्या किया जाए, कुछ साइट छोटा किया जाए, ऐसा कुछ प्लान है?
और उसके बाद देखिए अभी जो अनुमान है और जो हमको हमारी जानकारी में है कि एक सर्टेन टेम्परेचर के बाद ये वायरस समाप्त हो जाता है। और इसलिए हमने अभी ये निर्णय लिया कि मार्च 31 तक जिस तरह का मौसम है यहाँ पर, और एक पीरियड भी है कि जो कुछ भी होना होगा, अगर माना कोई प्रभावित है तो 14 दिन में उसके लक्षण साफ साफ बाहर आ जाएंगे। तो इस दृष्टि से हमने 15 दिन का निर्णय लिया है। अभी यात्रा में अभी लंबा समय है, मैं समझता हूं कि यात्रा का जिक्र अभी ना करें तो ज्यादा अच्छा है।
सीएम साहब, sir multiplex को लेकर, सिनेमा हॉल मल्टीप्लेक्स को लेकर भीड़ भाड़ वाली जगहों पे सैनिटाइजेशन का इंतजाम करेंगे क्या?
Sir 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 sir
मैंने 2 बार बोल चुका हूं, तीसरी बार कह रहा हूं कि हम लोग हालातों को देख करके निर्णय लेंगे। नियमित रूप से हम इसकी समीक्षा कर रहे हैं, प्रतिदिन इसकी समीक्षा 2-2, 3-3 चरणों में हो रही है। अंत में रात को हम लोग बैठते हैं, मैं भी स्वयं बैठता हूं, और फिर आवश्यकता पड़ने पर हम जो भी जरूरत पड़ेगी कि राज्य में हम किसी तरह का इस तरह की बीमारी न फैले, उसके लिए जो भी करना पड़ेगा हम करेंगे।
सर, ये आपने 17 लोगों का डेटा 4 देहरादून में, उस उधम सिंह नगर में, ये जो लोग अंडर इन्वेस्टिगेशन है, ये देहरादून या इन स्थानों पे रह रहे थे, ये बाहर से यहाँ पे आए हैं, कुछ टाइम आउट ऑफ स्टेट है या आउट ऑफ कंट्री थे?
sir एक सवाल ये है कि
ये सभी लोग जो हैं राज्य के बाहर से आए हैं।
विदेश यात्रा
सर
सर जो सैनिटाइजर है
विदेश
सर एक तरफ आप अपील कर रहे हैं कि
या सरकार जो सैनिटाइजर है उसकी कुछ कमी भी देखने को मिलती है, कुछ शॉप पे मिल भी नहीं रहा है। क्या सरकार कुछ ऐसी व्यवस्था करेगी, कुछ स्टोर लगाए जाए?
सोप हाथ धोना सबसे अच्छा है सर, सोप से।
ऐसा है, देखिए, साबुन हम का इस्तेमाल करते हैं, उसमें जो विशेषज्ञ उन्होंने कहा कि आप 5-7 सेकंड तक साबुन से हाथ मलिए तो उससे भी ये वायरस समाप्त हो जाता है।
सीएम साहब, अभी आपने
सर, राज्य में पर्यटक आ रहे हैं, पर्यटक और तीर्थ यात्री आते हैं, क्या उनकी संख्या में कोई प्रभाव पड़ा है?
आगे कुछ नहीं सर, कुछ नहीं होती, नजर रखिएगा आगे क्या देखेंगे बस इसका।
इस तरह की रिपोर्ट है क्या? पर्यटक और पर्यटक भी आते हैं, तीर्थ स्थानों पर भी लोग आते हैं, तो इस वायरस की वजह से कोई प्रभाव पड़ा है?
देखिए, हमने कहा ना कि इसमें सतर्कता बरतने की आवश्यकता है और वो सतर्कता उसके लिए जागरूकता बहुत जरूरी है। तो वो कार्यक्रम हमारे चल रहे हैं, लगातार हम लोग कर रहे हैं।
संख्या में कोई फर्क पड़ा सर आने की, जो बाहर से लोग आते हैं?
निश्चित रूप से संख्या प्रभावित हुई है। भारत सरकार ने भी तमाम वीजा जो है अभी निरस्त किए हैं, तो उसका असर पड़ेगा।
सर, एक तरफ आप अपील कर रहे हैं सर, एक तरफ आप अपील कर रहे हैं कि भीड़ भाड़ वाले जगह पर न जाएं। राज्य सरकार के द्वारा जो 3 साल पर आयोजित कार्यक्रम होने हैं, क्या
अभी काफी दिन है उस आयोजन के लिए।
अभी आपने कहा कि बॉर्डर और एयरपोर्ट पे निगरानी रखी जा रही है, लेकिन जो हमारे बस अड्डे हैं यहाँ पे कोई एहतियात या कोई स्क्रीनिंग कुछ नहीं है।
जो बाहर से लोग आ रहे हैं विदेश से।
देख लो भाई।